नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 1932 का खतियान लागू। हेमंत सोरेन सरकार ने Jharkhand में 1932 का खतियान लागू कर दिया है। अब सरकार इसे Jharkhand विधानसभा में विधेयक के रूप में पेश करेगी। Jharkhand कैबिनेट की बैठक में बुधवार को इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। कहा गया है कि सरकार 1932 के आधार पर अब स्थानीय होने का नियम परिभाषित करेगी। पिछले विधानसभा चुनाव में झामुमो ने जनता से वादा किया था कि हेमंत सोरेन की सरकार बनने के बाद Jharkhand में 1932 का खतियान लागू किया जाएगा। सरकार के करीब अढ़ाई साल पूरे होने के बाद हेमंत सोरेन ने इस वादे पर अमल करते हुए कैबिनेट से इसे पास कर दिया है। मालूम हो कि लंबे समय से Jharkhand में लोग इसे लागू करने की मांग कर रहे थे। झामुमो के अलावा भाजपा के सहयोगी दल आजसू पार्टी के प्रमुख सुदेश महतो भी कई बार हेमंत सोरेन सरकार से इसे लागू करने की मांग कर चुके हैं। झामुमो के ज़्यादातर मंत्री और विधायक बार बार उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू करने की मांग कर रहे थे। Jharkhand में 19 सितंबर तक बारिश की संभावना। बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का असर काफ़ी कम हो गया है। इस कारण बारिश से राहत भी मिली है। राजधानी में भी कहीं-कहीं बुधवार को हल्की बारिश हुई। वहीं मौसम केंद्र रांची ने आगामी 19 सितंबर तक राज्य के कई स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई है। 19 सितंबर तक मौसम में विशेष बदलाव की उम्मीद नहीं है। इस दौरान कहीं-कहीं हल्की बारिश हो सकती है। 15 से 17 सितंबर तक राज्य के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई गई है। 1932 का खतियान को लेकर भ्रम पैदा कर रहे मुख्यमंत्री। बोरिया विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की बातों से कंफ्यूजन पैदा हो रहा है। पूर्व में सदन में उन्होंने कहा था कि 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय और नियोजन नीति नहीं बन सकती। अब कह रहे हैं कि सरकार 1932 के आधार पर स्थानीय नीति व नियोजन नीति बनाने की ओर बढ़ रही है। मुख्यमंत्री ऐसा करते हैं तो उन्हें धन्यवाद, वरना वह अपनी मांगों को लेकर आंदोलन करते रहेंगे। लोबिन हेम्ब्रम बुधवार को स्थानीय परिसदन में पत्रकारों से बात कर रहे थे। विधायक लोबिन ने कहा है कि 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय व नियोजन नीति बनाने का वादा पार्टी के घोषणा पत्र में शामिल था। 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय और नियोजन नीति बनाने से पहले रघुबर दास सरकार द्वारा बनाई गई स्थानीय और नियोजन नीति को सरकार रद्द करे। जमशेदपुर में एक साथ मिले स्वाइन फ्लू के आठ मरीज। जमशेदपुर में कोरोना व जापानी बुखार के मरीज के साथ साथ अब स्वाइन फ्लू के मरीज भी मिलने लगे हैं। बुधवार को स्वाइन फ्लू को लेकर जिले में आउटब्रेक हो गया। एक साथ आठ स्वाइन फ्लू के मरीज मिले हैं, जिसमें तीन दूसरे जिले के शामिल हैं। सभी मरीजों का इलाज टीएमएच में चल रहा है। इतने ज़्यादा संख्या में स्वाइन फ्लू के मरीज मिलने से विभाग में हड़कंप मच गया है। बता दें, जिला सर्विलेंस विभाग के द्वारा एक सप्ताह पहले स्वाइन फ्लू के 20 संदिग्ध मरीजों का नमूना जांच के एमजीएम मेडिकल कॉलेज भेजा गया था, जिसकी रिपोर्ट आने पर आठ मरीज स्वाइन फ्लू के पाए गए हैं। टेट पास पारा शिक्षकों की सेवा नियमित करने पर सुनवाई 17 अक्टूबर को। टेट पास पारा शिक्षकों की सेवा नियमित करने और समान काम के बदले समान वेतन की मांग को लेकर दायर याचिका पर हाई कोर्ट में 17 अक्टूबर को विस्तृत सुनवाई होगी। बुधवार को इस पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने सरकार और सभी पक्षों को अपना अपना विस्तृत पक्ष अदालत में हर हाल में पेश करने का निर्देश दिया है। सुनवाई के दौरान शिक्षकों की ओर से कहा गया है कि हाई कोर्ट ने सरकार को वर्ष 2020 में ही विस्तृत जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया था, लेकिन अभी तक जवाब दाखिल नहीं किया जा सका है। इस पर अदालत ने नाराजगी जाहिर की। इस संबंध में सुनील यादव एवं अन्य ने याचिका दायर की है। हमारी सरकार को कोई हिला नहीं सकता, सीएम हेमंत। Jharkhand मंत्रालय परिसर में कैबिनेट की बैठक के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार की शाम उपस्थित सचिवालय कर्मियों व आम जनता को संबोधित किया। उन्होंने कहा है कि इस सरकार को कोई हिला नहीं सकता, कोई डिंगा नहीं सकता। राज्य सरकार को सभी ने जो काम की जिम्मेदारी दी है उसे सरकार पूरी निष्ठा के साथ पूरा करेगी। कुछ लोग इस कार्य में लगे हैं, खासकर विपक्ष के साथी वातावरण में हवाओं को इस कदर दूषित कर रहे हैं कि सरकार के कर्मी डरे सहमे हैं। उन्हें डर है कि सरकार चली गई तो उनसे किया गया वादा कैसे पूरा होगा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि डरने की जरूरत नहीं है, सरकार को सबकी चिंता है, वे आश्वस्त रहें। Jharkhand में सतहत्तर प्रतिशत आरक्षण, ओबीसी आरक्षण सत्ताईस प्रतिशत। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में बुधवार को कैबिनेट की बैठक हुई। कैबिनेट की इस बैठक में तैंतालीस प्रस्तावों पर मुहर लगी है। कैबिनेट की बैठक में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के आधार पर स्थानीय नीति बनाने का फैसला लिया है। इसके साथ ही ओबीसी आरक्षण को भी बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत कर दिया गया। राज्य में आरक्षण का दायरा बढ़ाया गया है। अब Jharkhand में कुल सतहत्तर प्रतिशत आरक्षण होगा। अनुसूचित जाति को बारह प्रतिशत, एस टी को अट्ठाईस प्रतिशत, ओबीसी वन को पंद्रह प्रतिशत, ओबीसी टू को बारह प्रतिशत आरक्षण की मंजूरी है। इस बाबत भारत सरकार को प्रस्ताव भेजा जाएगा। वहीं प्रदेश में अब आंगनबाड़ी के तीन से छः साल के बच्चों को गर्म पोशाक भी दी जाएगी। बच्चों को प्रति वर्ष दो सेट गर्म पोशाक देने का निर्णय कैबिनेट की बैठक में लिया गया है। देवघर में भी पोस्ट ग्रेजुएट चाय वाली का स्टॉल। पटना की ग्रेजुएट चाय वाली प्रियंका के बाद अब देवघर की पोस्ट ग्रेजुएट चाय वाली राधा यादव चर्चा में है। देवघर शहर से 10 किलोमीटर दूर कोठिया गांव की रहने वाली राधा रोज सुबह छः बजे बाजला कॉलेज के ठीक सामने अपनी चाय की दुकान लगाती है और शाम छः बजे वापस स्कूटी से घर लौट जाती है। बता दें, देवघर कॉलेज से हिस्ट्री ऑनर्स के साथ ग्रेजुएशन करने के बाद राधा ने एनजीओ में सात वर्ष तक अकाउंट सेक्शन में नौकरी की।
इस दौरान राधा ने एमए की भी पढ़ाई पूरी कर ली है। उसकी शादी बिहार के भैरवगंज में हुई है। पति सौदागर यादव प्राइवेट नौकरी करते हैं। Jharkhand में लागू 1932 के खतियान के बारे में कानून के विशेषज्ञों की राय। Jharkhand हाईकोर्ट के वरीय अधिवक्ता ए आलम सरकार के इस कदम को राजनीतिक मानते हैं। उनका कहना है कि 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति बनाना उचित नहीं है। अगर इसे हाई कोर्ट में चुनौती दी गई तो यह कानून की कसौटी पर खरा नहीं उतरेगा और इसे निरस्त कर दिया जाएगा, क्योंकि इससे पहले भी वर्ष 2002 में सरकार ने स्थानीय नीति बनाई थी। उन्होंने कहा है कि उनका परिवार करीब सत्तर सालों से यहाँ रहता है। ऐसे में उनके बच्चे यहीं पैदा हुआ और पढ़ाई भी की है। ऐसे में उन्हें कहाँ की स्थानीयता मिलेगी, इसलिए उक्त राज्य सरकार की उक्त नीति सही नहीं है। देवघर में कस्तूरबा विद्यालय की सैंतालीस छात्राएँ बीमार। देवघर जिला के मोहनपुर प्रखंड स्थित कस्तूरबा विद्यालय की सैंतालीस छात्राएँ बीमार हो गई। इनमें से तीन को इलाज के लिए मोहनपुर सीएचसी लाया गया। वहीं एक को बेहतर इलाज के लिए देवघर सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया। बताया जाता है कि मंगलवार रात से ही कुछ छात्राओं ने पेट दर्द, उल्टी व दस्त की शिकायत की थी। देर रात ये परेशानी बनी रही। बताया जाता है कि इन छात्राओं ने मंगलवार को पकौड़े व बुधवार को चावल, दाल व सब्जी खाया था। गिरिडीह में प्रधानमंत्री आवास योजना के बीस हजार घर अधूरे। सात साल में एक लाख से अधिक गरीब और जरूरतमंद परिवारों को पीएम आवास आवंटित किए गए। हैरान की बात यह है कि बीस हजार से अधिक आवास अभी भी अधूरे हैं। 2021-22 की बात करें तो जिले में कुल तीस हज़ार संतानवे आवास आवंटित हुए। इनमें भी पंद्रह हजार नौ का निर्माण पूरा नहीं हुआ। इनमें से चौरासी सौ बयासी आवासों के लिए दूसरी किस्त की रकम भी दे दी गई है। पैंसठ सौ सत्ताईस आवासों के लाभुकों को पहली किस्त ही राशि मिली। इसी का नतीजा है कि केंद्र सरकार ने जिले को 2022-23 के लिए अब तक पीएम आवासों का लक्ष्य नहीं दिया है। Jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष किशोर मंत्री, federation of Jharkhand chamber of commerce and industries के सत्र 2022-23 के नवनिर्वाचित कार्यकारिणी समिति के सदस्यों की बैठक बुधवार को चैम्बर भवन में चुनाव पदाधिकारी ललित केडिया एवं पवन शर्मा की अध्यक्षता में संपन्न हुई। चुनाव पदाधिकारियों ने संयुक्त रूप से नवनिर्वाचित कार्यकारिणी समिति के सभी सदस्यों को बधाई दी और वर्ष भर राज्य के स्टेक होल्डर्स के कार्यों के साथ ही राज्य हित में कार्यरत रहने को कहा। अपराध पर जीरो टॉलरेंस अपनाए पुलिस अफसर डीजीपी। राज्य में आपराधिक वारदातों पर जीरो टॉलरेंस अपनाने का निर्देश डीजीपी नीरज सिन्हा ने सभी जिलों के एसपी को दिया है। डीजीपी ने सभी जिलों के एसपी के वरीय अधिकारियों से हालिया आपराधिक वारदात वारदातों को लेकर हुई कार्रवाई की जानकारी ली। पुलिसिंग में आ रही कठिनाइयों को भी उन्होंने एसपी स्तर के अधिकारियों से जाना।
जिलावार अपराध नियंत्रण पर योजना पर भी बैठक के दौरान चर्चा की गई। डीजीपी ने राज्य भर में कोयला, आयरन, स्क्रैप, बालू और पत्थर के अवैध तस्करी के रोकथाम का निर्देश दिया। उन्होंने साल 2020 से 31 अगस्त 2022 तक हुई कार्रवाई, छापेमारी, प्रतिवेदित कांड संबंधित गिरफ्तारी के संबंध में जानकारी ली। Jharkhand में बालू घाटों की बंदोबस्ती पर रोक हटी। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने Jharkhand में बालू की किल्लत को देखते हुए बालू घाटों की बंदोबस्ती पर लगी रोक को हटा दी है। एनजीटी में Jharkhand में बालू घाटों की बंदोबस्ती पर रोक लगाने की मांग को लेकर याचिका दाखिल की गई थी। एनजीटी ने इस याचिका पर अपना फैसला सुना दिया है। 25 अगस्त को इस मामले से जुड़ी सभी पक्षों को सुनने के बाद ट्रिब्यूनल ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। इससे पहले एनजीटी ने राज्य में बालू की बंदोबस्ती पर स्थगन का आदेश दिया था। इस कारण Jharkhand में बालू घाटों की बंदोबस्ती नहीं हो पा रही थी। लोग बालू के लिए परेशान थे। बड़ी संख्या में मकानों का निर्माण भी ठप हो गया था। मोमेंटम Jharkhand मामले की जांच में सीआईडी ने उद्योग विभाग से मांगे नोडल अधिकारी। पूर्ववर्ती सरकार में बहुचर्चित मोमेंटम Jharkhand में अनियमितता के आरोपों की जांच कर रही सीआईडी के तीन सदस्यीय टीम ने जांच में सहयोग के लिए उद्योग विभाग से एक नोडल अधिकारी की मांग की है। सीआईडी ने इसके लिए Jharkhand सरकार से भी पत्राचार किया है, जिसकी कॉपी पुलिस मुख्यालय को भेजी गई। अपने पत्र में सीआईडी ने लिखा है कि मोमेंटम Jharkhand के दौरान हुई व्यय से संबंध में कोई दस्तावेज या सहयोग की जरूरत होगी तो सीआईडी उसी नोडल अधिकारी से संपर्क करेगी। Jharkhand के नवासी मॉडल विद्यालयों में सीटें रिक्त रहने पर ग्यारहवीं में भी नामांकन। Jharkhand में संचालित नवासी मॉडल विद्यालयों में सीटें रिक्त रहने पर ग्यारहवीं कक्षा में भी नामांकन हो सकेगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने यह निर्णय लिया है। इन स्कूलों में पढ़ाई करने वाले कई छात्र दसवीं की पढ़ाई पूरी करने के बाद दूसरे स्कूलों में नामांकन ले लेते हैं। इससे इन स्कूलों में सीटें रिक्त रह जाती है। अब रिक्त रहने वाली इन सीटों पर नामांकन हो सकेगा। अभी तक इन विद्यालयों में कक्षा छः में ही नामांकन होता रहा है। छात्रा को मोबाइल पर अश्लील वीडियो भेजता था प्रोफेसर। Jharkhand के बोकारो जिले से बड़ी खबर आ रही है। बता दें, छात्रा को अश्लील वीडियो भेजने के मामले में एक प्रोफेसर को गिरफ्तार कर लिया गया है। बताया जाता है कि आरोपी प्रोफेसर पीड़िता से पहले भी अश्लील बातें व छेड़छाड़ करता रहा है। दरअसल रणविजय स्मारक महाविद्यालय सेक्टर 12 के साइकोलॉजी विभाग के प्रोफेसर उदय सिंह को बांसगोडा की रहने वाली साइकोलॉजी की छात्रा के मोबाइल पर अश्लील वीडियो भेजने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया है।
ऑपरेशन लोटस की भूमिका बना रहा राजभवन। भाकपा माले के राष्ट्रीय महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य ने आरोप लगाया है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता को लेकर Jharkhand राजभवन की भूमिका ठीक नहीं है। बुधवार को पार्टी कार्यालय में उन्होंने कहा है कि राज्य में तीन हफ्ते से अस्थिरता का माहौल बना हुआ है। चुनाव आयोग ने राज्यपाल को अपना मंतव्य भेजा, लेकिन राज्यपाल रमेश बैस ने इसका खुलासा नहीं किया। इससे भाजपा को फायदा है। राजभवन की चुप्पी से प्रदेश में भाजपा के ऑपरेशन लोटस का माहौल बन रहा है। दीपांकर भट्टाचार्य ने कहा है कि Jharkhand राजभवन को चाहिए कि चुनाव आयोग का जो भी मंतव्य है उसे सार्वजनिक करे। गढ़वा के रंका प्रखंड का मुखिया गिरफ्तार। गढ़वा जिले के रंका प्रखंड की दुधवल पंचायत के मुखिया इजहार अंसारी को रंका थाना पुलिस ने बुधवार सुबह करीब आठ बजे उनके घर से गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया है। थाना प्रभारी रामेश्वर उपाध्याय ने बताया है कि बीडीओ देवानंद राम ने मुखिया पर सरकारी कार्य में बाधा डालने, कार्यालय कक्ष में अमर्यादित व्यवहार करने का मामला दर्ज कराया था। पुलिस ने मुखिया इजहार अंसारी को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया है। मुखिया की गिरफ्तारी क्षेत्र में चर्चा का विषय बना हुआ है। मालूम हो कि वीडियो के साथ सोमवार को हुई घटना का वीडियो वायरल हो रहा था। इसमें मुखिया इजहार अंसारी बीडीओ देवानंद राम के लिए अमर्यादित भाषा का प्रयोग करते नजर आ रहे हैं। सैनिक स्कूल में एनडीए की तैयारी। Jharkhand का गौरवपूर्ण शिक्षण संस्थान सैनिक स्कूल तिलैया गुरुवार को स्थापना के हीरक जयंती वर्ष में प्रवेश करेगा। इसे लेकर विद्यालय में व्यापक तैयारी की जा रही है। स्कूल के 200 पुराने छात्र इस मौके पर अपने परिवार के साथ कार्यक्रम में शामिल होंगे। 16 सितंबर उन्नीस को कोडरमा जिले के तिलैया डैम स्थित प्रकृति की मनोरम वादियों में इस विद्यालय की स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के बाद देश की सैन्य सेवाओं में उत्कृष्ट अधिकारियों को तैयार करने के उद्देश्य से तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रक्षा विशेषज्ञों की सलाह पर सैनिक स्कूल की कल्पना की थी, जिसे उन्नीस में मूर्त रूप दिया गया था। खेल व खिलाड़ियों के साथ कलाकारों व फिल्म उद्योग के हित में भी कार्य करे सरकार। Jharkhand सरकार खिलाड़ियों के हित में काम कर रही है और कई ठोस निर्णय भी लिए हैं। यह पहल प्रशंसनीय है, लेकिन फिल्म उद्योग और कलाकार हित में कोई पहल नहीं हो रही है। इसको लेकर धनबाद के अभिनेता अमन राठौर ने दुख प्रकट करते हुए Jharkhand सरकार से अपील की है कि सरकार को फिल्म उद्योग एवं कलाकार के हित में भी नीति बनानी चाहिए। उन्होंने कहा है कि पूर्व की भाजपा सरकार ने फिल्म नीति बनाई, लेकिन इसका लाभ Jharkhand के क्षेत्रीय कलाकारों को नहीं मिला। सिर्फ यही नहीं, पूर्व की भाजपा सरकार की फिल्म नीति से सरकार को राजस्व का नुकसान भी हुआ।
हजारीबाग एनटीपीसी कार्यालय में शुरू हुआ हिंदी पखवाड़ा। एनटीपीसी केरेडारी एवं चट्टी बरियातू कोल खनन परियोजना के सिकरी साइट कार्यालय में हिंदी पखवाड़ा का आयोजन किया गया, जिसका शुभारंभ केरेडारी परियोजना प्रमुख फैज तैयब एवं चट्टी बरियातू परियोजना प्रमुख बीएम सिंह ने किया। हिंदी पखवाड़ा 14 सितंबर से 29 सितंबर तक मनाया जाएगा। इस दौरान केरेडारी एवं चट्टी बरियातू परियोजना क्षेत्र में कई तरह के कार्यक्रम भी होंगे। शिक्षकों और प्रधानाध्यापकों का कोई भी पद खाली नहीं रहेगा, शिक्षा मंत्री। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि आने वाले वर्ष में राज्य के सरकारी विद्यालयों में शिक्षकों एवं प्रधानाध्यापकों का कोई भी पद रिक्त नहीं रहेगा। शिक्षा मंत्रालय इस पर गंभीरतापूर्वक काम कर रहा है। उन्होंने कहा है कि सूबे में भारी संख्या में प्राइमरी शिक्षकों और प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। मंत्रालय ने इस पर सहमति दे दी है। शिक्षा मंत्री बुधवार को डुमरी में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि प्राथमिक शिक्षकों के पदों का जिलावार रोस्टर क्लियरेंस के बाद नियुक्ति का प्रस्ताव जेएसएससी को भेजा जाएगा। प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति के लिए विभागीय अधिकारियों को प्रस्ताव तैयार करने का निर्देश दिया गया है। धनबाद एनकाउंटर में शामिल पुलिसकर्मियों को डीजीपी ने किया सम्मानित। डीजीपी नीरज सिन्हा ने धनबाद के बैंक मोड़ में लूट की वारदात को विफल करते और एक अपराधी को एनकाउंटर में मार गिराने वाले जाबाज पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया है। बुधवार को पुलिस मुख्यालय पर आयोजित कार्यक्रम में डीजीपी ने धनबाद के बैंक मोड़ थानेदार प्रमोद कुमार सिंह, आरक्षी गौतम कुमार और उत्तम कुमार को सम्मानित किया। इन पुलिसकर्मियों ने 6 सितंबर को बैंक मोड़ पर एक निजी फाइनेंस कंपनी में डाका डालने आए अपराधियों के साथ मुठभेड़ में एक अपराधी को मार गिराया था। पुलिसकर्मियों की जाबाजी से फाइनेंस कंपनी में डाका डालने के प्रयास को असफल कर दिया गया था। इस साहसिक काम के लिए डीजीपी नीरज सिन्हा ने थानेदार प्रमोद कुमार सिंह को पच्चीस हजार और आरक्षी गौतम के साथ उत्तम को दस दस हजार का चेक देकर पुरस्कृत किया। कैबिनेट के अन्य फैसले इस प्रकार। आंगनवाड़ी केंद्र और लघु आंगनवाड़ी केंद्रों में छह हजार प्रति वर्ष खर्च कर खरीदे जाएंगे बर्तन। चार सौ अड़सठ करोड़ रुपए से राज्य के छियासी प्रखंडों में प्रखंड कार्यालय भवन का होगा निर्माण। राज्य में स्टाम्प शुल्क में दो प्रतिशत की वृद्धि के साथ साथ जमीन और फ्लैट का रजिस्ट्रेशन शुल्क कुल राशि का नौ फीसदी होगा। Jharkhand वित्त विधेयक दो हज़ार बाईस के प्रस्ताव को स्वीकृति मिली। चार करोड़ रुपए खर्च करके मंत्रियों के लिए खरीदे जाएंगे स्टॉक वाहन। स्कूलों में बच्चों को अब पाँच दिन अंडा मिलेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.